पाली जिले के सांडे राफ थाना छेतर के धोला गाउं में बिजली बंद होने से बुधवार रात को एक बाइक सवार युवक की मोड पर बने कट से टक्राने पर मौत हो गई वहीं संबंद में सांडे राफ थाना के एसे चो लक्षमन सिंग ने बताया कि मिरतक रामलाल बुधवार रात करीम नौ बजे बाइक लेकर खेट से अपने घर लोट रहा था जब फोर लेन से सर्विस रोड होते हुए गाउं की तरफ मड़ा उसी दोरान हाथसे में वह बाइक समेथ गिर गया जिससे उसकी मौत हो गई सूचना मिलते ही गुस्साई ग्रामीन मौके पर पहुचे और सर्विस रोड पर लाइट वेवस्ता नहीं होने पर हाथ से होने पर आरोप लगाते हुए विरोध प्रदर्शन की जने पुलिस द्वारा समझाईश कर शांत कराया गया पाली से जुगल किशोर बावल की रिपोर्ट